दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे youtube channel aao dekho all mix में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक बहुत ही अच्छी पौधा बताऊंगा, साग सब्जी बना करके खाने वाला पौधा और औषधीय गुणों से भरपूर औषधीय के रूप में भी उपयोग करने वाला पौधा। तो आप वीडियो में बने रहिएगा, अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि हमारे चैनल में इसी प्रकार की नई नई औषधियों की जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे। आने वाले आगे वीडियो में और अच्छे अच्छे औषधियों की पहचान कराई जाएगी। तो दोस्तों चलिए आपको बताते हैं, यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ सिलहारी का पौधा। ये देख लीजिए, ये सिलहारी का पौधा है, अभी छोटा है, बच्चा है। ये भाजी है, सिलहारी का भाजी, और ये दो प्रकार का होता है। देख लीजिए यहाँ पे ये ये लाल सिलहारी है और ये सफ़ेद सिलहारी है। दोनों एक समान नहीं रहते, अलग-अलग रहते हैं। तो आप देख लीजिए इसके पत्ते और इसके पत्ते में काफ़ी अंतर है। और मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ये देख लीजिए यहाँ पे ये भी सिलियारी है, ये भी है, देख लीजिए इसको भी, ये सब सिलियारी का पौधा है। और मैं आपको और दिखा रहा हूँ बड़ा वाला, ये देखिए यहाँ पे ये सिलियारी है, इसके पत्ते देखिए इस तरह से इसके पत्ते दिखाई देते हैं। इसमें काले कलर के धब्बे धब्बे टाइप के रहते हैं। इधर भी देखिए, ये देख लीजिए, इधर भी काले धब्बे दिखते हैं पीछे साइड से। ये बहुत ही अच्छी औषधि है दोस्तों और इसकी बहुत ही अच्छी गुणवत्ता मानी जाती है। यहाँ पे बहुत है, देख लीजिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए। और इधर यहाँ पे आइए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी आपको दिख जाएगा। और यहाँ पे और बहुत सारे लगे हुए हैं, ये देखिए, ये देखिए। और दूसरे प्रकार का जो बोल रहा था वो ये है, ये ये तो ये दो प्रकार की सिलियारी होता है, एक लाल और एक सफ़ेद। तो आप पहचान लीजिए, दोनों को पहचान कर लीजिए। ये जो सिलियारी दिखा रहा हूँ ये बहुत ही काम की अच्छी औषधि है। अगर आप इसके पत्तों को साग सब्जी बना करके खाते हो तो आपके पेट रोग, श्वास रोग, दमा, टीबी, खांसी, ये सभी ख़त्म हो जाते हैं। लगातार दो तीन दिन इसका सब्जी खा लो, आपकी समस्या आसानी से समाप्त हो जाएगी। जिनको मल त्याग करते समय बड़ी कष्ट होती है, बवासीर जैसे रोग लग जाते हैं, खूनी दस्त होता रहता है, उनके लिए यह साग सब्जी इसका बहुत ही अचूक दवा है। तो आप इसके पौधे को पहचानिए और इसका प्रयोग कीजिए और पेट रोग को नष्ट कीजिए, श्वास दमा रोग को नष्ट कीजिए।
ये बहुत ही अच्छी औषधि है। हम लोग इसको हमेशा से तरकारी सब्जी बना कर के खाते आ रहे हैं, बहुत ही स्वादिष्ट भी लगता है। तो आप भी इसका इस्तेमाल कीजिए भरपूर और अपने दोस्तों को भी बताइए। इसका एक और अच्छी बात मैं आप लोगों को बता दूं, इसके जैसे पत्ते देख रहे हो, इसके पत्ते का रस यदि हर दिन दो तीन चम्मच निकाल करके शहद मिला करके पिया जाए तो मस्तिष्क के रोग भी ठीक हो जाते हैं। ऐसा मैंने पढ़ा है पुस्तकों में, तो आप भी इसका प्रयोग करके देख सकते हो। और सिलियारी के जो बीज आते हैं वो तो बहुत ही कमाल का होता है, उससे आप अपने चर्बी घटा सकते हो, मधुमेह शुगर को कंट्रोल कर सकते हो। बहुत सारे उपयोग किए जाते हैं उसके जो फल आता है उससे। तो जब फल आएगा तो मैं आप लोगों को उसके फल के बारे में भी बताऊंगा। आज फ़िलहाल इसके भाजी को साग सब्जी बना कर के खाइए, उपयोग कीजिए और पेट रोग को दूर कीजिए, श्वास दमा खांसी को दूर कीजिए। बहुत ही अच्छी तरकारी औषधि है, आप इसका उपयोग भरपूर कीजिए। तो दोस्तों ये सिलिहारी के छोटे पौधे हैं, जब बड़ा हो जाएगा, इस पर फूल आएगा, फल आएगा, तो मैं उसका भी वीडियो आपको निकाल के बता दूंगा, देख कर पहचान लीजिए। और इसका भरपूर साग सब्जी बना करके खाइए। अभी के मौसम में बहुत ज़्यादा मिल रहा है, इसलिए बोल रहा हूँ, ताकि आप सभी लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। और एक और बात बता दे रहा हूँ मैं आपको, इसी तरह की साग सब्जी वनस्पति जो ऑटोमेटिक जो वर्षा ऋतु में ऑटोमेटिक उत्पन्न होता है, उन सबको यदि पहचान के उसका साग सब्जी बना करके खाते हो तो आपकी आयु जो है दीर्घायु हो जाती है। आप लंबी उम्र जी पाओगे, क्योंकि आपका पेट हमेशा स्वस्थ रहता है इन सभी चीज़ों की, सब्जियों की सेवन करने से। तो आप इन सभी वनस्पतियों का भरपूर उपयोग कीजिए, साग सब्जी बना कर के खाइए, दूसरों को भी खिलाइए और लंबी उम्र बढ़ाइए। इसी तरह की आयुर्वेद जड़ी बूटी को अपनाइए और खुश रहिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।